चलिए स्टार्ट हो गया ना। चलिए जय हिंद सभी चेला लोग एंड थुथुर लोग, ठीक। चलिए चलिए आज का दिन दीपावली का दिन है, मतलब दीपावली कल है रात में होला, आज भी दीपावली वाला कुछ कुछ मीठा उठा चल रहा है ना। चलिए तो आप लोग तो पूरा मस्त होंगे, खुश होंगे, तो कहे की जरूरत नहीं, पूछे की जरूरत भी नहीं, आप लोग एकदम पूरा खुश होबे करेंगे। पूरा धड़ाम धड़ाम रात में किए होंगे कि, लेकिन पानी पड़ जाने के कारण कुछ थोड़ा सा कम गया होगा, नहीं चला, सही बात है कि नहीं? कहीं कहीं पानी पड़ा है, कहीं नहीं पड़ा, जहाँ नहीं पड़ा वहाँ तो बढ़िया बात है। देखो चला, आज हम लोग यानी हम आप लोगों के लिए लाइव क्लास का दूसरा तरीका लाएं, ठीक है। ऐसा लाइव अभी नहीं रहेंगे आज, आज वीडियो आप लोगों को रिकॉर्ड करते हैं, का यहाँ पर लाइव की व्यवस्था हो नहीं चला, नेट उतना है नहीं, लेकिन आप लोग का जान दो नया तरीका से आप लोग का Objective आज पढ़ाने वाले हैं, ठीक। इसमें आप बताइएगा कि कैसा लगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, हर हाल में कीजिएगा, ताकि पता चलेगा कि ऐसे भी हम Objective पढ़ा सकते हैं। अगर ऐसे आपको समझ में आ जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा, कहीं भी हम मोबाइल से पढ़ लेंगे। एक सिंपल सा मोबाइल लिए हैं और एगो टच पेन मंगवाएं जरा से हम लोग लिखेंगे आपको, ठीक, लिख लिख के बताएंगे। थोड़ा सा इसमें लिखे में थोड़ा सा दिक्कत होगा, तो इसी के साथ हम लोग Objective स्टार्ट करते हैं। चला आज का जो लेक्चर होने वाला है बहुत खतरनाक ही होगा, अगर खतरनाक रहेगा वो तो लास्ट में पता चलेगा, अभी नहीं पता चलेगा। सही बात की गलत बात? सही बात था। अच्छा अपने अपने ऊपर नीचे हुआ, चलो कोई दिक्कत नहीं होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, नहीं होती वहाँ। <clears throat> तो चलिए मतलब आप लोग लास्ट में क्या कीजिएगा, जब बढ़िया एकदम लेक्चर लगे कि हाँ ज़बरदस्त बना है, बढ़िया है, कहीं भी लड़का पढ़ सकता है, बढ़िया क्वालिटी अगर रहता है, लगता है कि समझ में आ जाएगा अगर, तो इसको आप लोग शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक। वह लास्ट में, अभी नहीं, पहले अभी पढ़िए, अभी पहले हम ही देखते हैं बढ़िया पढ़ा पाते हैं, मज़ा आता है कि नहीं। हमको भी अभी पहली पहली बार सुन लो, तो पहली पहली बार में थोड़ा सा ध्यान देना है। चलिए कलम एगो मंगा ऑनलाइन, सुनो दशहरे मंगाए थे लेकिन पढ़ा रहे हैं दीपावली में, रखल था, पुरान हो गया। इसमें निबिया है जो हमको लग रहा था उल्टी लिखना, हम सोच के आए थे इधर से लिखाएगा लेकिन लिखाता है दूसर देने से। सुन लो हमको लग रहा था कलम जैसा है, लेकिन कलम जैसा नहीं, बहुत पतला है, तो उसमें दिक्कत होता है। चलिए पढ़ाएंगे किस तरह से, लिखे तो आदत नहीं बनेगा, बहुत सोचते हैं अंगुरिया इतना मोटा है इसका निबिया तो लिखे थे उतना में छोटे को में। चलिए कोशिश करेंगे, तो शुरू करियो। आए अभी मतलब सगर पल्ला खा के पढ़ा रहे ना, वहाँ चटचटा रहा है एकदम, मतलब तो हम लोग भेज देंगे ग्रुप में, telegram ग्रुप में भेजेंगे, व्हाट्सएप में नहीं जाएगा, व्हाट्सएप में उतना अटेंड करेगा, ठीक। तब प्रोग्राम को स्टार्ट किया जाए बजरंग बली के नाम पर। चलिए पहला बोला गया चेला, बोला गया है, अच्छा बोलबो कि बोलिए, अब बोला गया है चेला ने कि भाई विद्युत आवेशों, क्या बोला गया, देखिए कैसे कलम पकड़िए, इससे पकड़िए। बोला गया है विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला बल दिया जाता है। सुन लो क्वेश्चन, फैराडे के नियम से दिया जाता है कि कूलॉम के नियम से, सी में लाप्लास के नियम से, गॉस के नियम से, कौन दिया जाएगा आप लोग बताना है, ठीक। मतलब कूलॉम के आवेशों के बीच लगने वाला बल चला कूलॉम के नियम से दिया जाता है। नहीं बताएं, कूलॉम का नियम पढ़ें कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कौन नियम दिए बोलिए? कूलॉम साहब। कौन दिए बोलिए? इसीलिए आपका आंसर मारिएगा कूलॉम के नियम से दो आवेशों के बीच या आवेशों के बीच लगने वाला बल दिया जाता है। इसीलिए हमारा आंसर कौन सा होगा बोलिए फटाक से ना, बी होगा। कौन होगा पार्टनर? अरे बाप रे भाई, यह पढ़े में हमारा मजा हो। चलिए बी हो जाएगा एकदम खतरनाक ढंग से। चलिए सी, दूसरा क्वेश्चन, दूसरा बोला है चला एक तार में, क्या बोला है, एक तार में एक माइक्रोएम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, यदि इलेक्ट्रॉन पर आवेश 1.6 गुने दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम है तो प्रति सेकेंड तार से प्रवाहित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बताना। सुन लो क्या बोला है चला, एक तार में वन माइक्रो एम्पियर की धारा बह रही है, यहाँ दे वन माइक्रो एम्पियर दे दिल, ठीक है। अब बोला इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई चला आपको नहीं भी दिया रहेगा तो आपको याद होना चाहिए। तो एक प्रति सेकेंड में मतलब एक सेकेंड में प्रवाहित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या निकालना है। सुन लो क्या निकालना चला, प्रवाहित इलेक्ट्रॉन्स की संख्या में निकालना। चलिए आज इसका बनाइए चला। <clears throat> चलो आज चला, आह, बाप रे बाप, खा लीजिए, ज़्यादा बैठल ज़्यादा यार, बैठ के पढ़ते हैं, लादबा धर के बना रहे हैं, ठीक। चलिए बूटी को मार इतना बड़ा शरीर थटते रहे ऐ। चलिए तो क्या दिया बोलिए, करंट दे दिया। चला करंट को हम लोग आए लेते हैं, देखो कितना बढ़िया लिखते हैं यार, वन माइक्रो एम्पियर है की है गोती बा, इतना दुख काटना पड़ता है तुम लोग के लिए, ठीक। और इलेक्ट्रॉन का वैल्यू दिया हो चला, तो हमें इलेक्ट्रॉन्स की संख्या निकालना है, यानी एन निकालना है। तो आई चला समय दिया एक सेकेंड, दे दिया एक सेकेंड, ठीक। तो पहले क्यू निकाल हो तो नहीं एन निकलते चला, तो क्यू बराबर क्या होता है बोलिए, एन याद है कुछ कुछ, एन ई, ठीक है। तो चला क्यू पहले कितना होगा, क्यू निकालिए तो दो चला क्यू बराबर हो जाएगा गोतीवा, क्यू बराबर बोलिए I T होता है, क्यू बराबर आई इंटू टी, ठीक। आई आपको दे दिया है, बाप रे बाप इतना खाना रोज मिलते हैं, नहीं मजा आते है, तो ये गलती हो गई चला। आ, बस में वन माइक्रो टी का मान वन है, यानी वन माइक्रो कूलम आवेश निकलो, ठीक। इसीलिए एन बराबर क्यू बटा ई हो जाएगा, क्या हो जाएगा गोतीबा, क्यू बटा ई। सुन लो देखिए गलती हो गई, क्यू बटा ई, आज गलती हो गई फिर पढ़बो न पारबे। चलिए बैठे में बढ़िया बन लो चला। चलिए क्यू बराबर एन बराबर क्यू बटा ई हो गए ने, क्यू का मान बोलिए कितना, वन माइक्रो कूलम, वन माइक्रो मतलब दस के बार माइनस छः कर दे पार्टनर, ई का मान इलेक्ट्रॉन का मान दे दिया वन पॉइंट सिक्स गुने दस के बार माइनस उन्नीस, लिखी में नहीं बनता, चलिए उन्नीस हो गया। सुन लो अब दो चला ई एक में, ई एक में भागा वन पॉइंट सिक्स से दीजिएगा ने तो दो एजा लिख दो, एक में वन पॉइंट सिक्स से भागा दो तो बनते जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव बचेगा। सुन लो अब दो चला ये माइनस सिक्स है, ये उन्नीस आपको नहीं दिखाई तो दस के बाद माइनस उन्नीस लिखा लिए तो उन्नीस ऊपर में जीते तो माइनस तो प्लस में होते, और जो ये प्लस में होगा तो उन्नीस में छः जाएगा तब बच जाएगा तेरह, की बचेगा चला प्लस में तेरह बचेगा, सुनो दस के पावर तेरह हो जाएगा, और इसी के साथ आपका आंसर जो हो जाएगा चला ए हो जाएगा। कौन आंसर हो जाएगा बोलिए, ए हो जाएगा। ठीक, सुन लो, मतलब zero point six two five उन्हें दस के पावर तेरह आपका आंसर आ जाएगा। ठीक, कहीं कोई समस्या है नहीं, समस्या होना चाहिए, अगर रहते भी तभी दीपावली तक बर्दाश्त कीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं तीसरा क्वेश्चन की ओर। समझ में तो बोल में जरूर बताइएगा, आज आज जरूर बताना है ताकि इससे भी पढ़े में ठीक लगते कि नहीं। हमको तो बढ़िया लगा भाई क्वेश्चन आपको तैयार किए एकदम बढ़िया से, और आंसर भी दे रहे एकदम बढ़िया। कलम एकदम खतरनाक कलम, डिजिटल बोर्ड पर लिखने वाला कलम मंगाए हैं, पैसा जो था सब इसी में खर्चा कर दिए हैं, एक रुपये पैसा नहीं बचा, भाड़ा भी नहीं, कैसे जाएंगे नवादा पता नहीं, भूलते जा पाएंगे, रात भर में नहीं पहुँच जाएंगे, भूल तो चल देंगे, रात भर लगेगा, बारात नहीं चलेगा। <clears throat> चलिए आज चला तीसरा पढ़ो। तीसरा बोले रंग बदल, तो रंग वाला आज थोड़ा सा शुरू शुरू रंग बरंग मिला के लिखो कि चला, ओकर बाद तो सीधा सीधा चलबे करते। बोला यदि कांच और वायु का क्रांति कोण थीटा है, सुने थीटा दे दिया, क्रांति कोण यहाँ पर थीटा दिया हुआ है, तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक होगा। सुन लो रिकॉर्ड हो रहा लेकिन नहीं कैसे हम लगा लिए रे, सही चलो रुक देखे तो पहले, हाँ सर चलो ठीक है, कहीं कोई गड़बड़ नहीं, ठीक। चलिए ओहो तो बोलो न चला, बोला गया पार्टनर, चला बोला यदि कांच और वायु का क्रांति कोण थीटा दिया है तो वायु के सापेक्ष में कांच का अपवर्तनांक पूछ रहा है, मतलब म्यू निकालना है, ठीक। आई चला ये आपको याद है, पढ़ाए होंगे कि अगर क्रांति कोण थीटा होता है तो आपको याद है साइन थीटा का क्या फॉर्मूला होता है, बोलिए चला। साइन थीटा और होता है एक बट्टा म्यू। सुन लो लिखे में नहीं बन लो चला, हाँ खैले ये भर ला लिखे में, ओहो चलो म्यू बराबर क्या हो जाएगा बोलिए, वन बाई हो जाएगा साइन थीटा। क्या हो जाएगा बोल partner, one by sine theta. One by sine theta को हम कॉसेक थीटा कहते हैं, क्या कहते हैं बोलिए, कॉसेक थीटा। तो यही आपका आ जाएगा आंसर। अपवर्तनांक क्या निकल गया बोलिए, तो साइन थीटा बराबर एक बटा म्यू सी, वहाँ पर क्रांति कोण लेते थे, यहाँ पर आपका क्रांति कोण थीटा, इसी के साथ आपका आंसर हो जाएगा बी। क्लियर, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगला क्वेश्चन पर। कहाँ पर बात करेंगे चला अगला क्वेश्चन। अच्छा अगला तो बनाना ही पड़ेगा। बोला है इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, क्या बोला गया बोलिए कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है बोलिए। पहला क्वेश्चन इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, पहला दो गुने दस के बाद माने इक्कीस कूलम गलत, वन पॉइंट सिक्स गुने दस के बाद माने उन्नीस कूलम सही। तो काल उन्हें बढ़िए यह होता है इलेक्ट्रॉन का वैल्यू याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन का मान वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम, आधा आधी लोग के नहीं याद होगा, ठीक है, इसलिए इसको याद कर लीजिएगा। वन पॉइंट सिक्स गुने दस का मान उन्नीस कूलम होता है। इसी के साथ आपका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा पार्टनर? अरे यार पेन मन बढ़ जाता आ गया, एक दो दिन दिक्कत होता है फिर पढ़ने की हैबिट बन जाती है कि। सुन लो तो याद हो गया होगा इलेक्ट्रॉन का मान कितना होता है बोतीबा। चलिए हमें पांचवा बताना है कौन सही है।
चलिए बोला है कौन सही है, सुन लो, धारा अदिश है और धारा घनत्व सदिश है। यह तो हमारे मन में सही लगल काहे नहीं जी ऐ जे जे हमरा मिल जाए तो उन्हें काहे बढ़ गया। चलिए मतलब बोला गया बाबू कि कौन इनमें से सही है, तो देखिए चला विद्युत धारा एक अदिश राशि होती है और धारा घनत्व सदिश है, तो पहले हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक। इधर दो गलत है, धारा अदिश सदिश गलत है, दोनों सदिश गलत है, यानी धारा अदिश होता है और आपका धारा घनत्व सदिश होता है, इसीलिए आपका आंसर हो जाएगा पाँच, ठीक। चल ठीक लगा है नहीं? अगर ठीक लगा तो जरूर एकदम मैंने सुने कर दूँ, दिक्कत तो मतलब गोस्पा पर लोग पढ़ेबो नहीं करेंगे, इसलिए ध्यान से देखने। बोला गया है एस आई सिस्टम में एप्सिलॉन नोट का मात्रक होता है, बताना है कि एप्सिलॉन नोट का मात्रक क्या होता है। इतना खा के कोई पढ़ा पाएगा? हम ही एक आदमी है कि इतना कष्ट में इतना लादा लेके भी पढ़ा रहे हैं। सुन लो, ऐसा अभी तुरंत खाए हैं एकदम एकदम जस्ट अभी कि पूरा कल से एकदम चलिए एकदम पूरा कखनो खाली हो ले, खाली हुए तो नहीं तो इसलिए लगले कि अब एक के पढ़ भी पड़ते, नहीं तो छूट तो जितना लेक्चर, ठीक। तो एस आई सिस्टम में एप्सिलॉन नोट का मात्रक होता है, एप्सिलॉन नोट का मात्रक दो यहाँ से निकाल में देखिए होता है फार्मूला चला एफ बराबर आपको याद है Q one Q two by four pi epsilon naught R square चला। यहाँ से दो मात्रा निकाल लेते एक एप्सिलॉन नोट का मात्रा, इसलिए एप्सिलॉन नोट बराबर क्या हो जाएगा बोला हो जाते चला दो एफ को या बटन ले वहाँ पर यहाँ एप्सिलॉन नोट को यहाँ ले जाइए, एफ थर एफ नीचे चलाएगा, यानी हो जाएगा Q one Q two by four pi F R square. सुन लो अब मात्रा देख, क्यू मतलब आवेश है तो कूलम, क्यू टू भी आवेश है coulomb, four pi constant F newton बल हो जाएगा आर स्क्वायर मीटर स्क्वायर। सुन लो तो हो जाएगा चला कूलम स्क्वायर, अब न्यूटन ऊपर में नहीं चला तो ऊपर ले जाएगा माइनस वन I am पर पावर माइनस टू हो जाएगा, यानी coulomb square N minus one I M के पावर माइनस टू, यानी आपका आंसर जो हो जाएगा चला आंसर हो जाएगा बी। कौन हो जाएगा चला बोलिए, आंसर हो जाएगा बी। सुन लो कौन हो जाएगा, coulomb square per newton per metre square. Clear बता दिए कि कैसे मात्रा निकालें, पूरा काम भर काम भर सॉल्यूशन कर देते हैं। इसी तरह होता है यहाँ पर चला। आप लोग यहाँ पर पेन वाला नहीं समझ में कि यहाँ राइटिंग नहीं बैठ रहा है, राइटिंग बैठ नहीं रहा है, राइटिंग भाग रहा है, ठीक। चलिए छठा हो गया है, सातवां <clears throat> पहली पहली बार है, क्या कीजिएगा, आपको व्यवस्था कर रहे हैं कि भाई कहीं भी रहे पढ़ा दें, जैसे भी रहे हम उसको पढ़ा देना हर हाल में। व्यवस्था थोड़ा थोड़ा चेंज कर रहे हैं, ठीक। घर में तो घर के अनुसार व्यवस्था कर दी है, तो हम जो घर में तो नहीं खाली भर वाला था खा के सुतनी हो, हम दे थोड़ा सा पीडीएफ बनाए हैं, पीडीएफ बना के लेकर आए थे, खाली सोचे थे ऐसे से पढ़ाना, ठीक।
सत्रह बोला गया चला कि यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दुगनी कर जाए, सुन लो दुगनी, बीच की दूरी कितना करते हैं, दुगनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल हो जाता है। ठीक, बोलो एक बटा दो गुना, दो गुना, एक बटा चार गुना, चार गुना, कौन होगा आपको बताना। देखो चलो हमारा जो बल होता है एफ, अब ये बताए हैं कि जो हमारा एफ होगा वो आपका होता है Q one Q two by four pi epsilon naught R square. यानी कहने का मतलब चला दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, अब यहाँ दूरी अगर हम दुगना करेंगे, चला दुगना मतलब एक टू आर के जगह पर अगर टू आर लेंगे, ले लेते हैं मान लो, तो हमारा हो जाएगा चला उसका स्क्वायर हो जाएगा। सुन लो, यानी अभी हमारा जो एफ डैश होगा चला इसका हमारा दूरी का व्युत्क्रमानुपाती, तो दूरी यहाँ पर हो जाएगा अभी टू आर, तो टू आर का स्क्वायर नहीं हो जाएगा चला, मान लो इसका चिन्ह समानुपातिक देते हैं तो मतलब हो जाएगा one by four R square. तो हमारा जो बट्टा में चार ले दो आर स्क्वायर के जगह पर चला ये फोर आर स्क्वायर है, यहाँ तो आर स्क्वायर है, इसके बाद फोर आर स्क्वायर आ रहा है, तो मतलब पहले बटा में चार आ गया है, मतलब जितना बल होकर चार गुना हो जाएगा, सॉरी एक बटा चार गुना, एक बटा चार गुना हो जाएगा। चलो यहाँ दो आंसर सी। कहने में मतलब अगर हम दो, अरे कहाँ चल गए भाई, कहने में सही है चला, कोई दिक्कत नहीं। कहने का मतलब हुआ कि अगर दो आवेश के बीच की दूरी हम दुगना करेंगे तो उनके बीच लगने वाला बल हो जाएगा एक बटा चार गुना। ऐसे दो दूरी अगर बढ़ाएंगे तो बल घटेगा, कितना घटेगा, दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक, चलिए ये तो अपने भाग लो, अभी डरा गए, चलो हम के इतना दूर बर्बाद हो जितो, लेकिन नहीं कुछ लो। ठीक, चलिए आह ऐसनी डेली खाए मिलता तो, तो मजा आई थोड़ा, हम डेली ऐसी पढ़ाई रहते, फिर पढ़ाई के पैसा नहीं लेते हैं, फिर ही ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं। क्या इतना रोज़ खाए मिल जाए फिर कुछ टेंशन ना है, फिर फिर तो ज़िंदगी ऐसी कट देते बढ़िया से, लेकिन डेली नहीं मिलते इतना, डेली मिलते गोती बा सही बोले तो अन्य कितना रोज़ मिलते हैं। बोला है क्रांति कोण सघन माध्यम में वह आपतन कोण है जिसके संगत विरल हो। क्या बोला, क्रांति कोण जो है वह आपतन कोण है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण होता है। ये आपको बताया चला कि भाई क्रांति कोण आपतन कोण का विशेष मान होता है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे डिग्री होता है, इसलिए इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिए नब्बे। क्या हो जाएगा बोलिए कि भाई आपके पास क्रांति कोण आपतन कोण का वह विशेष मान होता है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे डिग्री होता है, इसी के साथ आपका आंसर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक, चलिए कोई दिक्कत इन्हें जड़ी दिक्कत कोई देखता अगर इन्हें सुनते तो कहते अरे अकेले मोबाइलवा के साथ बोल रहे, हमारे मम्मी अभी बोलो को मोबाइल तू की करनी रहे, कि नहीं कुछ कर रहे हैं, कोई विश्वास करो पढ़ा रहे देख के कहते बुढ़बक नहीं लगल रहे मोबाइलवा, लगते नया नया मोबाइल ललके इसीलिए उसे कर ले ना, कन्फ्यूजन होते बड़ी आदमी के भीतर हम चुपचाप पढ़ो, माइक तक लगेले भी नहीं, कुछ पता चल रहा है पढ़ा रहे हैं। सोचो ऐसी बक बक कर लो, लेकिन की करिए <laughs> नहीं। बोला गया नो मैम, दो बिंदु आवेश पहले वायु में फिर के परावैद्युत वाले माध्यम में उतनी ही दूरी पर रखे जाते हैं। सुनो, पहले हवा में रखा है फिर के परावैद्युतांक वाले माध्यम में रखा जाता है। दोनों दशाओं में आवेशों के बीच लगने वाला बलों का अनुपात बताना है। सुनो, मतलब दो आवेश पहले हवा में है और फिर के परावैद्युत वाले माध्यम के बीच में रखा गया है, तो बताइए दोनों दशाओं में जो बल लगेगा उनके अनुपात बताइए। ठीक, चलिए बल अनुपात निकालना है। <clears throat> आए चला, तो मानिए अगर पहले हवा में है तो अगर हम एफ मान लेते हैं चला, तो हवा में तो क्या होता है बल बराबर Q one Q two by four pi epsilon naught R square. सुन लो, अगर परावैद्युत रखने के बाद है वो बल को हम एफ डैश मान लेते हैं। ठीक, तो ये होगा क्या Q one Q two by four pi epsilon naught, अब के परावैद्युतांक हम वैल्यू रखा जाएगा अपॉन में आर स्क्वायर। सुनो, अभी दोनों का अनुपात के मतलब दोनों को भागा दे दीजिए। ठीक, भागा देने पर क्या होगा चला कि भागा दिए देखिए क्या होगा, क्यू वन क्यू टू कट जाएगा। ठीक, ऊपर पर बट्टा लम फोर पाई नोट कट जाएगा, आर स्क्वायर कट जाएगा, बच जाएगा क्या देखिए चला वन बट्टा ऊपर में वन और यहाँ पर बचेगा वन बाई के, क्या बच जाएगा बोलिए वन बाई के, तो के बट्टा बट्टा ऊपर नहीं जाएगा चला, आने हो जाएगा के टू वन अनुपात कौन हो जाएगा। देखिए ये जाते एक जगह पर वन बचेगा, ये आपका के नीचे में रह गया तो वन बाई के हो गया। ठीक है, तो ये बट्टा बट्टा के ऊपर चल गया, यानी के टू वन अनुसार आ गया है। यानी कहने का मतलब चला कि आपका आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा होती बात, कौन हो जाएगा बोला बी। कहने का मतलब हुआ कि अगर दो आवेश <clears throat> हवा में स्थित है और फिर के परावैद्युत वाला माध्यम में रखा गया है तो उनका अनुपात हो जाएगा, क्या हो जाएगा चला बोलिए के टू वन हो जाएगा। ठीक, नौमा समझ में आ गए हो, अरे समझ में तो तब बोलिए, हाँ बोलिएगा जरूर, आज कमेंट जरूर कीजिएगा। डेली आप लोगों को नहीं बोलते थे कमेंट करने के लिए, काहे कि आज पता चलेगा कि हाँ भाई ठीक है ठाक समझ में आता है, बोलिएगा सर ठीक है समझ में आ जाता है, इस तरह भी पढ़ाइए कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, तभी ना पता चलता है हमरो चला। अरे हम तो एकदम सीधा सीधे आदमी काम कर रहे हैं कि भाई चलो इस तरह अगर काम हो जाता है बढ़िया बात है। <clears throat> चलिए दसवां पहुँचे, पच्चीस क्वेश्चन बनाना है। हीरा चमकीला दिखाई देता है इसका कारण क्या है? सुनो, बोला हीरा चमकीला दिखाई देता है इसका कारण है परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, पूर्णाधिक परावर्तन, विवर्तन। देखो चला हीरा चमकीला पूर्णाधिक परावर्तन के कारण हमें दिखाई देते हैं। ठीक, किसके कारण दिखाई देता है चला पूर्णाधिक परावर्तन के कारण। ठीक, याद रखिएगा हीरा हमें चमकीला दिखाई देता है पूर्णाधिक परावर्तन के कारण। ठीक, चलिए दसवां बन गया है कि नहीं।
चलिए ग्यारह हम बात करते हैं, किसी विद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक हो सकता है। मतलब चला बताइए किसी माध्यम का जो परावैद्युतांक होता है एप्सिलॉन आर हो सकता है, मतलब बोला क्या एप्सिलॉन आर का मान हो सकता है minus one, zero, zero point five, five. याद रखो चला कि भाई किसी माध्यम का जो परावैद्युतांक होता है एक से ज़्यादा होता है। क्या होता है बाबू? एक से अधिक होता है। अब ऑप्शन के अनुसार देखिए कि इसमें एक से माइनस वन एक से अधिक नहीं है, जीरो भी एक से ज़्यादा नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव भी एक से ज़्यादा नहीं है, पाँच जो है वो एक से अधिक है, इसीलिए आपका आंसर कौन हो जाएगा बोलिए चला पाँच हो जाएगा। कौन आंसर हो जाएगा बोलिए? पाँच। कौन आंसर हो जाएगा बोला पाँच। क्लियर कि इनमें से कौन हो सकता है, इसीलिए आपका आंसर हो जाएगा पाँच। ठीक, चलिए ग्यारह बन गया। ठीक, अब हम लोग बारह बात करते हैं, सुन लो। चलिए, प्रतिरोध का मात्रक होता है, थोड़ा सा आवाज़ हुआ नहीं जितने बाल बुजुर्ग खेल रहे चला दूर पर से तो हो सकता है जाएगा, क्या माइक नहीं लेकर आए हैं, सुन लो, डायरेक्ट मोबाइल से पढ़ा रहे हैं। ठीक, माइक पर रहा ना तो वहाँ पर आपको नॉइज सप्रेशन करते थे तो बाहर के हल्का फुल्का आवाज़ नहीं आता होगा, नहीं जाना चाहिए, लेकिन कुछ जाएगा कोई दिक्कत नहीं है। उसको गांव के माहौल तो जाने कर्मी की थोड़ा बाल बुजुर्ग खेलो वो लोग कर देने ना। चलिए, प्रतिरोध का मात्रक होता है, क्या बोला बाबू? प्रतिरोध का मात्रक वेबर होता है, एम्पियर होता है, ओम होता है, हेनरी होता है, क्या होता है आप लोग बताइए। दो चला प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, याद रखिएगा। ठीक, याद होगा भी, दसवां भी आप लोग पढ़े होंगे, बहुत बार पढ़े होंगे। ठीक, चलिए इसी के साथ बारह बन गया। ठीक, चला अब हम बात करते हैं तेरह का। क्या बात करेंगे बाबू? तेरह का। ठीक, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है, क्या होता है बाबू बताइए। बोला गया है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है newton per coulomb, newton coulomb, coulomb metre, C M है कूलम मीटर, एम्पियर मीटर। तो याद रखिए चला दे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो फार्मूला होता है ई बराबर एफ बाई क्यू होता है। क्या होता है चला एफ बाई क्यू। तो एफ मतलब बल, तो बल का मात्रा न्यूटन और क्यू मतलब कूलम मतलब हो गया सी, तो न्यूटन पर कूलम। क्या होता है बाबू? न्यूटन पर कूलम होगा। इसी के साथ आपका आंसर ये हो जाएगा। तेरह का कौन हो जाएगा बाबू? जाओ तुम लोग बाहर खेलो, जल्दी जाइए। तेरह का हो जाएगा ये। जब बेटा जाओ बाहर खेलो, इन्हें बोलना नहीं इधर कोई ना हल्ला उल्ला नहीं कर बोलना नहीं, बहुत मार मारेंगे, जाओ सुना हैं। ठीक, ऐसे एकदम मुंह बंद के लिए एकदम जाना। ठीक, हमारा आवाज़ जब तक जाएगा तब तक तुम लोग आवाज़ नहीं करना, तुम लोग हम आवाज़ बंद करें तो तुम लोग अपना शुरू करना। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> अभी लोग बउआ मुँह मुन लिए कि नहीं नहीं कुछ हल्ला नहीं करो तो खेल ले, अभी एकदम वहाँ बंद के लिए ऐसे एकदम बंद के लिए रहना एकदम, नहीं पिटा जाएगा बिना मतलब के। कि न्यूटन पर कूलम आंसर सही हो जाएगा कि नहीं चला बोलिए। चलिए चौदह हम लोग आगे बढ़ते हैं। तालाब की तली कुछ ऊपर उठी प्रतीत होती है, सुन लो, तालाब की तली कुछ ऊपर उठी प्रतीत होती है, इसका कारण है।
सुन लो क्या बोला चला कि ऊपर उठी प्रतीत, इसका कारण क्या है? व्यतिकरण के कारण, परावर्तन के, क्या अपवर्तन के, कि विवर्तन के। ठीक, देखो चला प्रकाश के अपवर्तन में आपको बताए थे, आप लोग दसवां में पढ़े होंगे कि जैसे में अगर पानी भरा हुआ बाल्टी है, अगर उसमें कोई सिक्का वगैरह डालते हैं तो उठा हुआ प्रतीत होता है ना चला, तो उसी प्रकार है तल तली उठी हुई प्रतीत होती है अपवर्तन के कारण। ये भी बताए थे कि अगर पानी भरा हुआ बाल्टी में अगर हम कोई सीधा छड़ रखते हैं वो तिरछे में दिखाई देता है। जैसे मैं घर उनमें देखा होगा चला कि भर बाल्टी पानी रखल है, वहाँ डब्बू और छोलनी अगर डुबा के रखे होंगे तो आपको तिरछा नजर आता होगा नहीं, बुतरू में बहुत बार देखे होंगे कि चला, तो ऐसा इसलिए होता है अपवर्तन के कारण। ऐसा क्यों होता है बताइए चला। तो वही हाल यहाँ पर तालाब की तली जो है कुछ ऊपर उठी प्रतीत होती है, इसका कारण है अपवर्तन। कौन कारण है बोलिए? अपवर्तन, यानी आंसर हो जाएगा सी। कोई दिक्कत, कहीं कोई समस्या नहीं होना चाहिए। चलिए ऐसे पढ़ाते हैं कि अभी इस तरह पढ़ाना चाहिए भाई, सब तरह व्यवस्था करना चाहिए, जहाँ जैसा नहीं, यहाँ घर में तो इस तरह पढ़ाएंगे, वहाँ रहेंगे तो अपना वहाँ बोर्ड पर पढ़ाएंगे, ठीक रहता है कि नहीं। पंद्रह बोला गया है <clears throat> विद्युतीय प्रतिरोधकता का मात्रक होता है। सुनो क्या बोला है बाबू कि विद्युतीय प्रतिरोधकता का मात्रक क्या है। कलर का रंग चेंज कर दे, बड़ी देरी एक रंग हो गया नहीं चला। चलिए बोला विद्युतीय प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम मीटर, ओम प्रति मीटर, मीटर पर ओम, ओम। आपको याद है चला विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का ये मात्रक ओम मीटर होता है, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कौन हो जाएगा चला याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हल्का है परंतु बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं भी भी आई, ठीक है। याद रखिएगा प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध का यह मात्रक ओम मीटर होता है, ठीक। चलिए आंसर हो जाएगा ए इज द करेक्ट. अब हम लोग बात करते हैं सोलह में। चला बोला है बुआ एक ही पदार्थ के बने दो तार, क्या बोला है बाबू, एक ही पदार्थ के बने दो तार ए तब बी की लंबाई समान है, ए का व्यास बी से दुगना है तो ए का प्रतिरोध बी की तुलना में होगा। सुन लो कि बोले चला कि भाई ए ए है और दो बी है, दोनों के दे लंबाई समान है। लंबाई क्या बोला है, लंबाई समान रखा गया है। ए का जो व्यास है बी से दुगना है, ए का व्यास बी से दुगना है, मतलब चला ए मोटा तार है, एन कहने का मतलब हुआ तो ए का प्रतिरोध बी के तुलना में कम होगा, ये तो फिक्स है। तो ए का जो व्यास है बी से दुगना है, मतलब ये जो तार है वो मोटा है बी से, तो जो मोटा रहेगा मतलब अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज़्यादा है तो उसका प्रतिरोध कम होगा, तो ये दुगना बराबर तो ये है दोनों में से जो आंसर होगा आधा तहाँ चौथाई होगा, ठीक। आपको बताए चला फार्मूला एक बताए थे कि भाई आपका प्रतिरोध और आपका मोटाई में R one A two R two का जो अनुपात होता है व्यास में आपको D two by D one का स्क्वायर होता है, ठीक है, बतेलिए। अब दो चला प्रतिरोध जो डी टू है मतलब दूसरा प्रतिरोध डी टू और डी वन का दुगना है तो मतलब टू डी टू रख देंगे। सुनो कोई दिक्कत है, चला एक स्क्वायर कीजिएगा तो डी टू स्क्वायर हो जाएगा बाई हो जाएगा क्या टू डी, तो four D two square square तोड़बो तो, तो D two square D two cut जाएगा, यानी आ गया एक बट्टा चार, कितना आ जाएगा पार्टनर बोलिए, एक बट्टा चार आ जाएगा। सुन लो अब यहाँ से हम आर टू आर वन निकालेंगे, आनी हो गए चला आर वन जो होगा तो आर टू का दो आर टू यहाँ ई दो आर टू यहाँ वन में गुना होगा आर वन बराबर हो जाएगा आर टू बाई फोर, यानी कहने का मतलब हमारा जो प्रतिरोध अब हो जाएगा एक चौथाई हो जाएगा। पहले का कितना हो जाएगा चौथाई भाग, पहले का कितना हो जाएगा बोलिए चौथाई भाग हो जाएगा, आंसर हो जाएगा चौथाई, ठीक। मतलब आपका व्यास अगर एक का दुगना है बी से तो उसका प्रतिरोध बी के तुलना में एक चौथाई रहेगा, क्लियर, कम रहेगा, क्लियर है कि नहीं। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक लगता होगा, चला सही बोलिएगा, समझ में आ जाता होगा काम भर। इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है, क्या बोला है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है आवेश को, ऊर्जा को, विभवांतर का, धारा को। दो चला इलेक्ट्रॉन जो वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन मतलब आवेश, आवेश मतलब क्यू, वी मतलब विभवांतर, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो गया चला, मतलब डब्ल्यू क्यू बटा वी को हम लोग डब्ल्यू कहते हैं ऊर्जा, यानी इलेक्ट्रॉन वोल्ट है जो ऊर्जा का मात्रा है, किसका मात्रा है पार्टनर बोलिए, इसी के साथ आंसर हो जाएगा बी, ऊर्जा का। किसका बोलिए फटाक से ना बताइए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है, ऊर्जा का, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है चला, यानी आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीवीआई करवाते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट कई एक बार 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 पूछा जाता है कि भाई किसका है, तो याद रखिएगा वोल्ट है तो विभव नहीं मारिएगा, ऊर्जा का होता है, ठीक। चलिए <clears throat> अठारह बोला है निर्वात में प्रकाश का वेग होता है, ठीक। निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है जो बताना है, ठीक। निर्वात में प्रकाश का वेग होता है, देखो दो गुने दस के बराबर आठ मीटर पर सेकेंड, टू पॉइंट टू फाइव गुने दस के बराबर आठ मीटर पर सेकेंड, तीन गुने दस के बराबर पाँच, तीन गुने दस के बराबर आठ मीटर पर सेकेंड। देखो चला बोले थे निर्वात में जो प्रकाश का वेग सी होता है वो तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक। इसी के साथ आपका आंसर डी द करेक्ट हो जाएगा। कोई दिक्कत, कहीं कोई समस्या? चला सिंपल क्वेश्चन है। देखो चला ये सब क्वेश्चन बैंक में दिया हुआ सब क्वेश्चन दिए हैं आपको, हल्का है परंतु इंपॉर्टेंट है। आप देखिएगा क्वेश्चन बैंक बनाएगा टोटल आपका उसी से लगभग दिए हैं। ऐसा नहीं सोचेगा अरे बाप रे इतना हल्का हल्का, लेकिन इतना हल्का हल्का एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक, इसीलिए आपको कराया गया है। आपको बहुत इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, ठीक, हल्का लगेगा बिल्कुल, लेकिन परंतु अच्छा है, ठीक। इसलिए सब ध्यान बिल्कुल रखना, नहीं तो कन्फ्यूजन में ही सब गलती होता है, ठीक। आपको एग्जाम में ज़्यादा हार्ड नहीं आता चला, मेन वहाँ पे हार्ड जो यही तो ज़्यादा तो इसी में पछतावा होगा, हल्का रहेगा आप उसे गलती हो जाएगा, मिस्टेक गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए हमें सब पर ध्यान देना है, जो इजी क्वेश्चन है उस पर भी ध्यान रखना है और आपको सब पर ध्यान रखना है, मतलब जो छोटा छोटा क्वेश्चन है उसको आपको छोड़ना भी नहीं, ठीक। चलिए निम्नलिखित में किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक है? क्या बोला, निम्नलिखित किसका सबसे अधिक? हवा का, जल का, कांच का, हीरा का। दो चला हीरा का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है, ठीक, याद रखिएगा, आपको याद होगा भी कि हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। सिंपल क्वेश्चन है, परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, हल्का है परंतु एग्जाम में आया हुआ, इसीलिए इसको करवाना नहीं हमें छोड़ना है। चला हमें हमको सबको ले चलना है। क्या आपको हल्का भी आ जाता है एग्जाम में तो वो भी बनना चाहिए, हल्का है वही गड़बड़ा दीजिएगा, गड़बड़ा परेशानी होगा, ठीक। इसलिए हमें छोटे छोटे क्वेश्चन पर भी ध्यान देना है, जैसा एग्जाम में दिया हुआ सब क्वेश्चन आपको कवर कर रहे हैं। अब बोला है बुआ बीस में कि हीरा का अपवर्तनांक होता है, ठीक, एक होता है one point five two, two point four two. याद रखना चला कि हीरा का जो अपवर्तनांक होता है टू पॉइंट फोर टू लगभग होता है, ठीक। कितना होता है बुआ? टू पॉइंट फोर टू, कोई दिक्कत याद रखिएगा, इसलिए बीस भी हमारा बन गया, ठीक। तो इसमें हम कम टाइम में अच्छा क्वेश्चन लेके चल जाएंगे, ठीक, अच्छा रहेगा। चला आपको एक एक ओम के तीन प्रतिरोध दिए गए हैं। सुन लो, एक एक ओम वाला तीन प्रतिरोध है चला, इनके संयोजन से न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त किया जाता है। प्रतिरोध है चला, तो ये प्रतिरोध में क्या है, फार्मूला पर ध्यान देना है। श्रेणी क्रम में सिंपल जुड़ जाता है और समानांतर क्रम में एक बटा हम लोग करके जोड़ते हैं, उसमें समतुल्य प्रतिरोध में एक बटा में ही रहता है, इसलिए समानांतर क्रम में प्रतिरोध जो होगा वो घट जाता है। क्लियर। इसका मतलब हुआ कि चला हमें तीनों को समानांतर क्रम में जोड़ना पड़ेगा। दो तो आर का मान बोला एक ओम है, आर का मान कितना चला वन ओम है, एन का मान तीन है, ठीक, इसीलिए समानांतर में हो जाएगा आर पी बराबर समानांतर में आर बटा एन होगा, बोलो आर का मान वन एन का मान थ्री, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा वन बाई थ्री। मतलब देखिए आपका answer D the correct answer. कोई दिक्कत, कहीं कोई समस्या है? सुन लो चला, इस तरह को पढ़ा रहे हैं समझ में आएगा तो बोलिएगा, ठीक, एकदम होश रहा, एकदम बिल्कुल मार्केट में चलेगा, एकदम कहीं कोई दिक्कत नहीं, दौड़ेगा, दौड़ में ही अगर दूर पर निकाल देंगे तो ठीक, घारा भर तो थोड़ा बर्दाश्त कर दो, लेकिन बाहर वाला पर ही दौड़ना शुरू हो जाएगा, फटाफट लड़ेगा, ठीक। चलिए बाईस बनाइए, बाईस। चलिए बाईस में बोला निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है। दो चला नीचे दिए गए ऑप्शन में कौन संबंध सही बोला, क्या बोला बाबू कि कौन सा संबंध सही है। चलिए बोला पहला कि भाई म्यू दो म्यू ए और डी ए जी पढ़ते हैं, यानी ए से एयर जी से ग्लास है, हम बोलते हैं mu A G mu A water mu W G, ठीक है। यहाँ ए से एयर जी से वो ग्लास, ए से एयर डब्ल्यू से वाटर, ठीक। अब दो चला इसका मतलब हम समझते हैं कि क्या इसका मतलब हुआ, तो म्यू ए जी का मतलब हुआ, एक मतलब हुआ mu G upon mu air, सुन लो एक सही मतलब हुआ। अब इसके बराबर देखो इनमें से कौन ऑप्शन सही है देखिएगा। दो जिला पहला पर है दो पहला ऑप्शन, इसके बराबर देखो कौन है, तो इसके बराबर म्यू ए डब्ल्यू, तो एकरा मतलब हुआ चला एकर जब पहले रुक जाइए, एकर एकर गुना पहले, ठीक, इसका ऑप्शन ही है। और गुना है दो चला म्यू, एक मिनट यार, म्यू डब्ल्यू जी, इसका मतलब समझ ये म्यू ए डब्ल्यू का मतलब कि mu W upon mu air का है, तुम लोग फिर आना करने लगा बुआ, mu G upon mu आठ वाटर, ठीक। चलिए mu water mu water mu water cancel, तो बच गया चला कर बराबर mu G upon mu air, क्या बच गया mu G upon mu air, ठीक। इसीलिए चला आपका मतलब पहला दोनों तरफ का आंसर सही हो गया, इसलिए आपका A is the correct answer, ठीक। क्या हो जाएगा बुआ, पहला आपका बाईस का पहला सही हो जाएगा। क्लियर समझ में आ गया ना भाई कैसे सही हुआ। चलिए तेईस है, तेईस बोला गया बाबू, तेईस बोला गया है जल और कांच का अपवर्तनांक क्रमशः बोला, जल का अपवर्तनांक चला फोर बाई थ्री और कांच का थ्री बाई टू है, तो जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक बताएं, ठीक। दो जिला जल का दिया हुआ मतलब पानी का, पानी का अपवर्तनांक दे दिया है, इसको हम म्यू वाटर कहेंगे। क्या कहते हैं पार्टनर बोलिए, लिखाइए ना बढ़िया, इसमें लिखे ना बंदा चला आना, इसको हम लोग म्यू वाटर बोलेंगे, दो गड़बड़ा जाता है, म्यू वाटर ये आपका फोर बाई थ्री है, ठीक। ये म्यू जी का मान थ्री बाई टू है, ठीक है। तो हमें निकालना है किसका चला, जल का कांच के सापेक्ष, तो जिसका जल का, तो जल का ऊपर जाएगा म्यू वाटर, कांच के सापेक्ष तो जिसके सापेक्ष में बटम जाता है, ठीक, म्यू जी। म्यू वाटर का मान फोर बाई थ्री, म्यू जी का मान थ्री बाई टू। अब दो चला टू ऊपर जाएगा तो चार, वो चार में गुना होगा आठ, और तीन और ये तीन नीचे आएगा तो कहने का मतलब हो जाएगा नौ। सुन लो, तो आंसर हो जाएगा एट बटा नाइन। क्या हो जाएगा आंसर चला, तेईस का ये बटा नाइन हो जाएगा, ठीक। कौन आंसर हो जाएगा चला, तेईस का ये बटा नाइन हो जाएगा, ठीक। चलिए समझ में आ गया चला। अब चौबीस देखो, चौबीस क्या बोला, बारह ओम प्रतिरोध का एक तार एक वृत्त के रूप में मोड़ दिया गया। सुन लो क्या बोला चला कि बारह ओम का एक तार है, एक मिनट, बारह ओम का तार है, एक वृत्त के रूप में मोड़ दिया जाता है, व्यास के किनारों के बीच प्रतिरोध होगा, ठीक। दो चला एक वृत्त में एक तार को मोड़ दिया गया, सुन लो नहीं बढ़िया वृत्त बोल लो, एक वृत्त के रूप में एक तार को मोड़ा गया, ठीक। अब व्यास के रूप में इसका हमें समतुल्य प्रतिरोध निकालना है। देखो चला पूरा अगर बारह ओम है तो एक सिक्स ओम इधर हो जाएगा और सिक्स ओम आधा इधर हो जाएगा, नहीं चला। अभी दोनों पैरेलल में होगा चला का यहाँ दो इस बिंदु पर, इस बिंदु पर दोनों जुटल है, सुनो इधर से यहाँ जुड़ा हुआ, यहाँ से यहाँ जुड़ा हुआ, तो एन से सिक्स ओम हो गया, इधर से इधर सिक्स ओम हो गया, तो एक मतलब चला ये दोनों पैरेलल में आ जाएगा क्योंकि दोनों विभवांतर समान होगा, इधर सिक्स ओम इधर सिक्स ओम, तो दोनों समानांतर क्रम में है, तो हमारा जो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा, जो समतुल्य प्रतिरोध होगा, तो दोनों को गुना कीजिए और दोनों को जोड़ के भागा दीजिए अगर समानांतर में ऐसा होता है, ठीक। जो गुना कीजिए तो छः छः छत्तीस और छः दूना बारह, बारह तीन छत्तीस, आंसर आ गया तीन ओम। कितना आ गया चला आंसर, तीन ओम आंसर हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। कौन आंसर हो जाएगा बोलिए, ये आपका तीन ओम आ जाएगा आंसर चला। कौन हो जाएगा चला बोलिए, तीन ओम। कौन हो जाएगा कैसे बना पता चला होगा, ठीक। चलिए हम लोग पच्चीस देखते हैं चला। <clears throat> किस कारण वायु का बुलबुला पानी के अंदर चमकता दिखाई देता है? तो लो कि भाई हमारे पास जो वायु का जो बुलबुला होता है चला, वायु का जो बुलबुला है पानी के अंदर चमकता दिखाई देता है, यानी चमकीला, परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, पूर्णाधिक परावर्तन, विवर्तन। दो चला पानी के अंदर जो बुलबुला चमकता है वो पूर्णाधिक परावर्तन के कारण, कहने का मतलब आपका आंसर हो जाएगा सी। कौन हो जाएगा चला बोलिए, सी हो जाएगा। कौन हो जाएगा बोलिए, सी हो जाएगा, ठीक। कहने का मतलब भाई पानी के अंदर जो बुलबुला बनता है वो आपको चमकीला दिखाई देते हैं पूर्णाधिक परावर्तन के कारण, ठीक। चलिए यानी आंसर हो जाएगा सी, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए चला।
आपका चलिए पच्चीस तक क्वेश्चन था चला। चलिए बाय है। चलिए यहाँ पर आपको thank you for watching, all the best बोला गया है, क्लियर। देखो चला हम लोग यहीं तक आए रहते हैं, ट्वेंटी फाइव Questions किए हैं, बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन था, सिंपल था परंतु इंपॉर्टेंट था, इसलिए उसको करवा दिए हैं। इसको अपलोड कर देंगे, आप लोग बिल्कुल इसको मिस नहीं, हर हाल में देख लीजिएगा। और चला अगर अच्छा लगा होगा, लगेगा वीडियो बढ़िया है, कामयाब वीडियो है, तो थोड़ा सा ग्रुप में आप शेयर जरूर कर दीजिएगा। सुन लो, इतना आप लोग काम कम से कम कीजिए सपोर्ट के रूप में कि आप भाई जो भी लेक्चर वीडियो अगर अच्छा लगता है, बढ़िया लगे कि मार्केट में बाज़ार में चल सके, उसको आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। यहीं पर रहने दीजिए, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग जब तक दीपावली के शुभ अवसर पर मस्त रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, खेलते रहिए, कूदते रहिए, पटाखा एकदम धड़ाधड़ फोड़ते रहिए और शक्कर मिठाई खाते रहिए। और ध्यान देना है, थोड़ा बचा के भी रखना है, ठीक है। शक्कर पल्ला को बर्बाद नहीं कीजिएगा, उसको ध्यान रख के भी लेकर आना है। सुन लो कितना एक बोरा सुतरी वाला बोरवा से, सुन लो, नहीं तो आलू वाला बोरवा से, आलुआ से रोपेलो ना बोरवा बचल तो ओकरे में भर बोरा लेके मिट्टी आधा तू रखिए आधा हमरा दी। हाँ चलिए यहीं पर रह चला भाई, कहाँ से एकदम रोको राखो चला। चलिए भाई हो जाएगा, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक। चलिए ऑल द बेस्ट, चला जरूर शेयर कर दीजिएगा, बढ़िया लगेगा तो, ठीक। चलिए थैंक यू भाई।